इजराइल Hamas पर हमला लगातार आसमान से जमीन से कर रहा है और दूसरी तरफ कूटनीतिक जो बैठकें होती हैं, बातें होती हैं, वो भी चल रही है अंतर्राष्ट्रीय स्तर पे, लेकिन जमीन पे क्या हो रहा है वो हम आपको लगातार News18 इंडिया के कैमरे पर बता रहे हैं। इस वक्त हम लोग बॉर्डर एरिया पे हैं, गाजा और इजराइल के बॉर्डर पे, और यहाँ हमारे पीछे बॉर्डर सिक्योरिटी के लोगों को आप देख सकते हैं। इजराइल के बॉर्डर सिक्योरिटी के जवान है जो सामने में है, लेकिन हम लोग वॉर फ्रंटलाइन में थे जहां से आपको लगातार तस्वीरें दिखाते रहते हैं कैसे तोप से गोले छोड़े जा रहे हैं, टैंक का मूवमेंट किया जा रहा है। लेकिन अब हमें यहां से आगे जाने से रोक दिया गया। दूसरी तरफ से भी हमने कोशिश की लेकिन हम नहीं जा सकते। ये जो पॉइंट है, यहाँ भी Hamas के आतंकियों ने 7 अक्टूबर को हैवोक यानी कत्लेआम मचाया था, गाड़ियों पे हमले किए थे, उसकी तस्वीरें भी आपको दिखा चुके हैं। लेकिन यहाँ देख सकते हैं, यहाँ तमाम अंतर्राष्ट्रीय मीडिया के लोग हैं, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है ऐसे भी, लेकिन अभी जो है यहाँ से आगे जाने पे हमें रोक दिया गया है। दूसरी तरफ बेरी की तरफ जब हम जाएंगे तो हमें जाने से रोका गया है। इधर, इधर आपको दिखा दे, ये थोड़ी देर पहले ये इजराइल का झंडा है, आपको दिख रहा होगा। थोड़ी देर पहले, महज कुछ देर पहले बॉर्डर सिक्योरिटी के लोगों ने वहां से झंडे कुछ लेकर यहां लगाया है, यहां लगाया बॉर्डर सिक्योरिटी के लोगों ने, ताकि ये मैसेज दिया जा सके कि ये एरिया जो है सभी गाड़ियों को आगे जाने की इजाजत नहीं है। दूसरी तरफ उधर भी बॉर्डर सिक्योरिटी है, देखिएगा यहाँ, यहाँ से 150 मीटर की दूरी पर बॉर्डर सिक्योरिटी है, वो आपको लगातार दिख रहा है। और इस बीच अलर्ट भी हमारे सामने लगातार आ रहे हैं, लेकिन जेरोत का अलर्ट है कि नहीं ये हम बार-बार हमें देखना होता है। आपको बता दें मोबाइल्स पे कि अलर्ट कहाँ के, सायरन अलर्ट्स आते हैं तो सभी लोग छुप जाते हैं। ये देखिए यहाँ से 200 मीटर पे आप देख सकते हैं तमाम बॉर्डर सिक्योरिटी के लोग भी तैनात हैं। पूरे एरिया को में यहाँ तक आने की इजाजत है, लेकिन वॉर फ्रंट पे जहाँ हम थे वहां से तमाम मीडिया के लोगों को अभी हटा दिया। तो बीच-बीच में स्ट्रेटजी बदलती है और उस हिसाब से बॉर्डर सिक्योरिटी के लोग, पुलिस के लोग, सेना के लोग, अ, उसके तहत हमारे मूवमेंट पे भी नजर रखते हैं और हमें एक एरिया तक जाने की इजाजत होती है। इस वक्त भी हम लोग गाजा और इजराइल बॉर्डर पे, और पीछे से अभी आपने धमाके की आवाज सुनी होगी, इजराइल की तरफ से जो आसमानी हमला किया जा रहा है, चाहे जमीन से या फिर मिसाइल के जरिए, उसकी आवाजें यहाँ हर वक्त सुनने को मिलती हैं, कुछ कुछ देर पे सुनने को मिलेंगी। लेकिन हम इस वक्त जहाँ हैं यहाँ हमें रोक दिया गया है और जहाँ तो टैंक है वहाँ जाने की इजाजत अभी हमें नहीं दी गई है, क्योंकि हो सकता है आर्मी स्ट्रेटजी के लिहाज से अभी यहाँ मीडिया को रखना ही इजराइल की आर्मी के लिए बेहतर है।